प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी को समर्पित सभी मेहनतकश प्रतियोगियों का अपने इस यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। साथियों, इस प्रश्न पत्र में भी प्रथम प्रश्न पत्र की तरह सभी स्तरीय प्रश्नों का समावेश किया गया है। साथ ही आपको ये बता दें कि यह प्रश्न पत्र साधारण तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों के लिए नहीं है। वैसे इस प्रश्न पत्र में 50 प्रश्नोत्तरों की एक श्रृंखला है, परंतु कई प्रश्नों में आपको अन्य प्रश्न भी देखने को मिलेंगे। और जो अभ्यर्थी चैनल पर नए हैं तो वो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, ताकि आने वाले जितने भी जो वीडियो हैं उनके नोटिफिकेशन की सूचना उनको तुरंत प्राप्त हो सके। तो शुरू करते हैं इस प्रश्न पत्र को, जिसमें पहला प्रश्न दिया है कि करताल, श्रीमंडल, घुरालियो ये घनवाद्य हैं। करताल, श्रीमंडल और घुरालियो हैं, ये घनवाद्य हैं जो धातुओं के बने हुए वाद्य यंत्र हैं। जबकि बफंग, सुरिंदा, रवाज और चिंकारा है ये तत्वाद्य हैं, ये तारों से बने हुए वाद्य यंत्र हैं। दोबारा देखें, करताल, श्रीमंडल और घुरालियो है ये घनवाद्य हैं, जबकि बफंग, सुरिंदा, रवाज और चिंकारा है ये तत्वाद्य यंत्र हैं। दूसरे सवाल में राजस्थान का एकमात्र पशु विज्ञान व चिकित्सा महाविद्यालय बीकानेर की स्थापना कब हुई? राजस्थान का एकमात्र पशु विज्ञान चिकित्सा महाविद्यालय बीकानेर की स्थापना कब हुई? तो वो हुई थी 16 अगस्त उन्नीस सौ चौवन को। तीसरे प्रश्न में राजस्थान राज्य सहकारी आवासन संघ द्वारा गृह निर्माण सहकारी समिति के सदस्यों को मकान मरम्मत हेतु ऋण उपलब्ध कराने हेतु वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे से शुरू योजना है कि राजस्थान राज्य सहकारी आवासन संघ द्वारा गृह निर्माण सहकारी समिति के सदस्यों को मकान मरम्मत हेतु ऋण उपलब्ध कराने हेतु वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे से शुरू योजना है, उसका नाम बताना है तो वो योजना है बेबी ब्लैंकेट योजना। ये उन्नीस सौ अट्ठानवे से शुरू हुई थी। चौथे नंबर के सवाल में आठवीं से दसवीं शताब्दी तक राजस्थान में मंदिर स्थापत्य की किस शैली का विकास हुआ? आठवीं से दसवीं शताब्दी तक राजस्थान में मंदिर स्थापत्य की जो शैली विकसित हुई थी उस समय, उसका नाम बताना है तो उस जमाने में महामारू शैली है, उसका प्रचलन था। पांच नंबर के सवाल में जनसंख्या के बारे में कुछ फैक्ट्स दिए गए हैं और उनके बारे में हमारे को बताना है। देखना, सर्वाधिक ग्रामीण लिंगानुपात है वो पाली जिले का है, वहाँ उनका लिंगानुपात एक हज़ार तीन है। सबसे ज़्यादा राजस्थान में ये ऐसा एकमात्र जिला भी है जो एक हज़ार से भी ज़्यादा ग्रामीण लिंगानुपात रखता है, तो ये एक हज़ार तीन है। और शहरी, सर्वाधिक शहरी लिंगानुपात है वो टोंक जिले का है, वो नौ सौ पचासी है एक हज़ार में से। और न्यूनतम जनसंख्या वाला संभाग है वो है कोटा, और सबसे कम क्षेत्रफल वाला संभाग है वो भरतपुर है। तो यहाँ पर चार सवाल हैं वो एक साथ में तैयार हो रहे हैं, वो देखना दोबारा। सर्वाधिक ग्रामीण लिंगानुपात पाली का एक हज़ार तीन, सर्वाधिक शहरी लिंगानुपात टोंक का नौ सौ पचासी, न्यूनतम जनसंख्या वाला संभाग है वो कोटा है, और सबसे कम क्षेत्रफल वाला संभाग है वो भरतपुर है। साथियों, मैं आपको विश्वस्त कर देना चाहता हूं कि जितने भी जो प्रश्न आएंगे उनके सभी के प्रश्नों के जो उत्तर हैं वो एकदम शुद्ध और सटीक हैं, वो बहुत ही ध्यानपूर्वक और पूरी मेहनत के साथ में उनके उत्तर खोजे गए हैं और कहीं पर भी त्रुटि की कोई जगह नहीं छोड़ी गई है, इसलिए आप बिल्कुल विश्वस्त रह सकते हैं। छह नंबर के सवाल में साहित्य और साहित्यकार, तो इसमें एक तरफ साहित्य का नाम दे रखा है, दूसरी तरफ कौन किस साहित्यकार के द्वारा रचित है। तो कुरुमविलास ग्रंथ है ये कवि चंद के द्वारा, तासरो घर है ये यादवेंद्र शर्मा चंद्र के द्वारा, आबे पटकी ये श्री नथमल लाल जोशी की रचना है और सम ही खुलतो मार्ग ये नंद भारद्वाज की रचना है। दोबारा देखें, कुरुमविलास कवि चंद के द्वारा, तासरो घर यादवेंद्र शर्मा चंद्र, आबे पटकी श्री नथमल लाल श्रीलाल नथमल जोशी और सम ही खुलतो मार्ग नंद भारद्वाज की रचनाएं हैं। तो यहाँ पर भी आपकी चार रचनाएं हैं वो तैयार हो रही हैं। फिर अगले देखना, बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना कलकत्ता में किसकी अध्यक्षता में हुई थी? ये सन 1936 में बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना हुई थी और वो भी स्थापना है वो कलकत्ता में हुई थी। यहाँ पर अध्यक्ष का नाम पूछा है तो अध्यक्ष का नाम है लक्ष्मी देवी आचार्य। इनकी अध्यक्षता में कलकत्ता में बीकानेर प्रजामंडल है वो संपन्न हुआ था। आठ नंबर के सवाल में भीलों के द्वारा कौन से अवसर पर घर की दीवार पर भराड़ी नामक लोकदेवी का चित्र बनाया जाता है? भीलों के द्वारा कौन सा एक अवसर ऐसा है जिस पर घर की दीवार पर भराड़ी नामक लोक देवी का चित्र है वो बनाया जाता है? तो लड़की के विवाह पर उस लोक देवी भराड़ी नामक लोक देवी है उसका चित्र दीवार पर बनाया जाता है। नौ नंबर के सवाल में एक तरफ राजस्थान के पर्यटन सर्किट दे रखे हैं, दूसरी तरफ वो कहाँ पर कौन कौन से पर्यटन सर्किट में कौन कौन से जिले आते हैं या कौन कौन से स्थान आते हैं उनके नाम दे रखे हैं। तो माउंट आबू सर्किट है सबसे पहले, उसमें माउंट आबू में माउंट आबू, रणकपुर और जालोर ये तीन स्थान हैं, ये माउंट आबू सर्किट में आते हैं। जबकि अलवर सर्किट में अलवर, सिलीसेढ़ और ये सरिस्का ये तीनों ही अलवर के स्थान हैं, ये अलवर सर्किट में आते हैं। और मेरवाड़ा सर्किट है, इसमें अजमेर, पुष्कर और मेड़ता और नागौर ये मेरवाड़ा सर्किट में है। और रणथंभौर सर्किट है, ये है रणथंभौर, सवाई माधोपुर और टोंक में। दोबारा देख लें एक बार, माउंट आबू सर्किट है उसमें माउंट आबू, रणकपुर और जालोर है। अलवर सर्किट में अलवर, सिलीसेढ़, सरिस्का है। मेरवाड़ा सर्किट में अजमेर, पुष्कर, मेड़ता, नागौर हैं। और रणथंभौर सर्किट में रणथंभौर, सवाई माधोपुर और टोंक जिले हैं, ये शामिल हैं। कई बार प्रतियोगी परीक्षाओं में ये जो पर्यटन सर्किट है नाम देकर उनका पूछा जाता है कि कौन से पर्यटन सर्किट कहाँ किस किस इलाकों में आते हैं या कौन कौन से इनमें इलाके हैं या जो जिले हैं वो शामिल हैं, तो ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। दस नंबर सवाल में राज्यपाल के बारे में कुछ नीचे बातें दी गई हैं उनके बारे में। राज्यपाल राज्य के लोकायुक्त की नियुक्ति करता है, ये ठीक है। और उसके बाद में विधान परिषद के एक बटा छः सदस्यों की नियुक्ति करता है। विधानसभा और विधान परिषद दो सदन होते हैं, हालांकि राजस्थान में विधान परिषद अब तक नहीं है, लेकिन ये अगर अस्तित्व में होता तो राज्यपाल है वो विधान परिषद के एक बटा छः सदस्यों की नियुक्ति है वो करता। फिर है अनुच्छेद दो सौ तेरह एक के तहत अध्यादेश जारी करने की शक्ति है राज्यपाल को, और राज्य वित्त आयोग का गठन है वो राज्यपाल के द्वारा किया जाता है। दोबारा देखें, राज्य के लोकायुक्त की नियुक्ति इनके द्वारा होती है, विधान परिषद के एक बटा छह सदस्यों की नियुक्ति करता है और अनुच्छेद दो सौ तेरह एक के तहत अध्यादेश जारी करने की भी शक्ति इनको प्राप्त है और राज्य वित्त आयोग का गठन है वो राज्यपाल के द्वारा किया जाता है।
ग्यारह नंबर के सवाल में राजस्थान राज्य विद्युत मंडल की स्थापना कब हुई? राजस्थान राज्य विद्युत मंडल है उसकी स्थापना बताना है, तो उसकी एक जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को राजस्थान राज्य विद्युत मंडल की स्थापना हुई थी। बारह नंबर के सवाल में तांबा धातु के सिक्कों को प्राचीन राजस्थान में त्रिशूलिया, ढींगला और भिलाड़ी के नाम से जाना जाता था। प्राचीन सिक्के और वो भी तांबा धातु के, उनके नाम हैं त्रिशूलिया, ढींगला और भिलाड़ी। ये तो हैं तांबे के सिक्के, जबकि चांदोड़ी सिक्के हैं वो मेवाड़ रियासत में प्रचलित थे। उसके बाद में एक योजना है सुकन्या समृद्धि योजना, उसके बारे में कुछ तथ्य दिए नीचे कि सुकन्या समृद्धि योजना में राज्य में इस योजना की शुरुआत है वो चार फरवरी दो हज़ार पंद्रह को हुई थी। इस योजना की शुरुआत राजस्थान में, और खाता खोलने की तारीख से पंद्रह वर्ष तक राशि जमा करवाई जा सकती है। जब कन्या का खाता खोला जाता है उसकी जो खाता खोलने की डेट है वहां से लेके पंद्रह वर्ष तक जो राशि है वो जमा कराई जा सकती है। और एक कुटुंब की दो महिलाओं का खाता है वो खोला जा सकता है। एक ही परिवार की दो महिलाएं हैं, दो बालिकाएं हैं, उनका खाता है वो खोला जा सकता है। तो ये सुकन्या समृद्धि योजना के बारे में कुछ बातें थी। चौदहवें नंबर के सवाल में अर्णोराज ने सन ग्यारह सौ सैंतीस में आनासागर झील का निर्माण करवाया था और इस झील पर सम्राट जहांगीर ने सुभाष उद्यान और शाहजहां ने बारहदरी का निर्माण करवाया था। अर्णोराज ने सन ग्यारह सौ सैंतीस में आनासागर झील का निर्माण करवाया था। यहाँ पर भी कई प्रश्न बने हैं। फिर है इस झील पर सम्राट जहांगीर ने सुभाष उद्यान जबकि शाहजहां ने बारहदरी का निर्माण करवाया था। तो बहुत सारे प्रश्न हैं वो इसमें बन रहे हैं, वो आपको देखने हैं। अगला सवाल है कि राजस्थान पर्यटन विभाग का लोगो न जाने क्या दिख जाए के स्थान पर 25 जनवरी 2019 को पधारो म्हारे देश कर दिया है। देखो राजस्थान पर्यटन विभाग है उसका लोगो पहले था न जाने क्या दिख जाए, इसको बदल दिया गया है और 25 जनवरी 2019 को बदला है और इसके स्थान पर पधारो म्हारे देश है वो राजस्थान का पर्यटन लोगो कर दिया गया है। अभी वर्तमान में पधारो म्हारे देश है, यही पर्यटन का विभाग का लोगो है वो अस्तित्व में है। साथियों इस प्रश्न पत्र में आपको सभी प्रकार के प्रश्न हैं वो देखने को मिलेंगे। जियोग्राफी से संबंधित, हिस्ट्री से संबंधित, राजस्थान की कला संस्कृति और राजस्थान की योजनाएं हैं, उन सभी से क्वेश्चन हैं वो समाहित किए गए हैं, इसलिए अलग-अलग प्रकार के वेरिएंट के सवाल हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। सोलह नंबर सवाल में शेखावाटी क्षेत्र में प्रचलित विविध रंग के कपड़ों के टुकड़े काटकर कपड़ों पर विविध डिजाइनों में सिलना क्या कहलाता है? शेखावाटी क्षेत्र में विविध रंग के कपड़ों के टुकड़े काटकर कपड़ों पर विविध डिजाइनों में सिलना क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है पेचवर्क। पेचवर्क उस कार्य को कहते हैं। सत्रह में नृत्य नाट्यों के बारे में कथन है कुछ कि राजस्थान की संस्कृति में सबसे प्राचीन लोकनाट्य है वो कौन सा है? तो वो है गंवरी। और लोकनाट्यों का मेरु नाट्य किसे कहा जाता है? तो वो भी गंवरी को ही कहा जाता है। दो क्वेश्चन है, राजस्थान की संस्कृति का सबसे प्राचीन लोकनाट्य है वो गंवरी है और लोकनाट्यों का मेरु नाट्य ये कहा जाता है ये गंवरी को।
अट्ठारह में राजस्थान राज्य निर्वाचन आयोग का गठन जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में किया गया और यह एक सदस्यीय आयोग है। राजस्थान राज्य निर्वाचन आयोग है, इसका गठन है वो जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में किया गया था और ये एक सदस्यीय आयोग है। उसके बाद में उन्नीस में है कि देवास मध्य प्रदेश के पास बागली गांव की पहाड़ियों से निकलने वाली वह नदी जो झालावाड़ में रायपुर स्थान के निकट प्रवेश करती है, तो वो नदी है काली सिंध नदी। देवास मध्य प्रदेश के पास बागली गांव की पहाड़ियों से निकलने वाली वह नदी जो झालावाड़ में रायपुर स्थान के निकट प्रवेश करती है, तो वो नदी कौन सी है? काली सिंध नदी। बीस में संविधान निर्मात्री सभा में जोधपुर से किन को राज्य के प्रतिनिधि के रूप में चुना गया था? संविधान निर्मात्री सभा में जोधपुर से किन को राज्य के प्रतिनिधि के रूप में चुना गया था? तो वो थे सी एस वेंकटाचारी और श्री जयनारायण व्यास। ये दो ऐसे व्यक्ति थे जिनको संविधान निर्मात्री सभा में प्रतिनिधि के रूप में जोधपुर से चुना गया था। पहले सी एस वेंकटाचारी, दूसरे श्री जयनारायण व्यास। इक्कीस में सभ्यता और खोजकर्ता, इसमें देखना एक तरफ सभ्यताओं के नाम दे रखे हैं, तो ओजियाना सभ्यता है उसकी खोज की थी बी आर मीणा ने, गिलूंड सभ्यता की बीबी लाल ने, गणेश्वर सभ्यता की खोज की थी रतन चंद्र अग्रवाल ने और नगरी सभ्यता है उसकी डॉक्टर डी आर भंडारकर ने इसकी खोज की थी। दोबारा देखें, ओजियाना सभ्यता जो भीलवाड़ा में है, इस सभ्यता की खोज बी आर मीणा ने की थी। गिलूंड सभ्यता राजसमंद में है, बीबी लाल ने की थी। गणेश्वर सभ्यता रतन चंद्र अग्रवाल ने, ये नीमका थाना सीकर में है। और नगरी सभ्यता है जिसकी खोज डी आर भंडारकर ने, ये चित्तौड़गढ़ में है। तो इनकी खोज इन व्यक्तियों के द्वारा की गई थी। बाईस नंबर के सवाल में राय सिंह प्रशस्ति, जूनागढ़ प्रशस्ति संस्कृत भाषा से रचित, इस प्रशस्ति के रचयिता कौन है? देखो राय सिंह प्रशस्ति है, इसको जूनागढ़ प्रशस्ति भी कहते हैं। ये संस्कृत भाषा में रचित है और इस प्रशस्ति के रचयिता कौन है? तो इसके जयता नामक जैन मुनि है। राय सिंह प्रशस्ति ये जूनागढ़ बीकानेर की प्रशस्ति की बात हो रही है। ये पंद्रह सौ और बयासी के आसपास की एक प्रशस्ति है। तो वहाँ पर इस प्रशस्ति की जो रचना है वो जयता नामक जैन मुनि ने की थी। ये बीकानेर के महाराजा राय सिंह के दरबारी कवि भी थे। फिर अगला देखना, जैव विविधता विरासत स्थल दे रखे हैं एक तरफ, वो दूसरी तरफ उनके स्थान दे रखे हैं। तो छपोली मनसा माता मंदिर है, ये जैव विविधता स्थल में माना जाता है और ये ये है झुंझुनू में। छपोली मनसा माता का कोई इलाका है और ये झुंझुनू में है। ये जैव विविधता विरासत स्थल में राजस्थान में सम्मिलित है। केवड़ा की नाल है, ये उदयपुर में है। रामकुंडा है, ये उदयपुर में, और नागफाड़ है, ये अजमेर में। तो ये कुछ स्थान इस प्रकार के हैं जिनको जैव विविधता विरासत स्थल में सम्मिलित किया गया है। छपोली मनसा माता मंदिर झुंझुनू, केवड़ा की नाल उदयपुर, रामकुंडा उदयपुर और नागफाड़ अजमेर।
चौबीस में ऐसे पावर स्टेशन जिनकी एक इकाई से 500 मेगावाट से अधिक विद्युत का उत्पादन होता है उन्हें सुपर क्रिटिकल बिजली घर कहते हैं। ऐसे पावर स्टेशन जिनकी एक इकाई से 500 मेगावाट से अधिक विद्युत का उत्पादन होता हो उन्हें सुपर क्रिटिकल बिजली घर कहते हैं। और सुपर क्रिटिकल तकनीक पर आधारित राज्य की प्रथम परियोजना है वो छबड़ा परियोजना है और ये बारह जिले में है। देखना इस सवाल को एक बार फिर से देख लें। ऐसे पावर स्टेशन जिनकी एक इकाई से 500 मेगावाट से अधिक का अगर विद्युत उत्पादन हो रहा है तो ऐसे बिजली घर को सुपर क्रिटिकल कहते हैं। और सुपर क्रिटिकल तकनीक पर आधारित राज्य की प्रथम योजना है वो छबड़ा बारह परियोजना है। 25 में राजस्थान से अनुसूचित जाति से बने प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? अनुसूचित जाति से बने प्रथम मुख्यमंत्री कौन है? ये थे जगन्नाथ फाड़िया, सन उन्नीस सौ अस्सी इक्यासी में बने थे। तो ये अनुसूचित जाति से संबंधित प्रथम मुख्यमंत्री थे। 26 में राजस्थान में 15 अगस्त 2004 को शुरू वह योजना जिसका मुख्य उद्देश्य था कि किसी भी व्यक्ति की भूख से मौत न हो। 15 अगस्त 2004 से शुरू वह योजना जिसका मुख्य उद्देश्य ये था कि किसी भी व्यक्ति की भूख से मौत न हो, तो ऐसी योजना कौन सी थी? तो वो थी फूड स्टैम्प योजना। 27 में प्रदेश में विद्यार्थियों और शिक्षकों को ऑनलाइन अध्ययन से जोड़ने हेतु कार्यक्रम स्माइल, ये वर्तमान में बहुत प्रचलन में है, तो इसका पूरा नाम भी यहाँ पर दे रखा है, social media interface for learning engagement की शुरुआत है वो कब हुई थी? तो इस स्माइल कार्यक्रम की शुरुआत है वो 13 अप्रैल 2020 को हुई थी। और ये प्रदेश में विद्यार्थियों और शिक्षकों को ऑनलाइन के माध्यम से अध्ययन हेतु एक प्रकार का कार्यक्रम है जिसका ये बड़ा नाम दिया है, जो अंग्रेजी में नाम है, ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा स्माइल कार्यक्रम की शुरुआत वो 13 अप्रैल 2020 को हुई थी, ये भी आपको ध्यान में होनी चाहिए। फिर आगे, कौन से लोक देवता के मंदिरों में प्रतिमा के स्थान पर बड़ी ईंटों की पूजा की जाती है, ऐसा बताना है। तो एक ऐसे लोक देवता का नाम बताना है जिसकी मंदिरों में उसकी प्रतिमा के स्थान पर बड़ी बड़ी जो ईंटें होती हैं उसकी पूजा की जाती है, तो ऐसे लोक देवता हैं वो देवनारायण जी हैं। टोंक जिले में बनी हुई सुनहरी कोठी के निर्माणकर्ता कौन थे? तो उत्तर है इब्राहिम अली खां। टोंक जिले की ये सुनहरी कोठी है, इसके निर्माणकर्ता कौन थे? तो इब्राहिम जो नवाब थे इब्राहिम अली खां, उनके द्वारा ये बनाई गई थी। तीस में है राज्य सूचना आयोग का गठन 13 अप्रैल 2006 को हुआ था। यहाँ पर देखना कई प्रश्न आएंगे। राज्य सूचना आयोग है उसका गठन है वो 13 अप्रैल 2006 को, इसका मुख्यालय है वो जयपुर में है और प्रथम अध्यक्ष हैं वो एमडी कोरानी थे। राज्य सूचना आयोग का गठन 13 अप्रैल 2006 को, मुख्यालय जयपुर में और प्रथम अध्यक्ष हैं वो एमडी कोरानी हैं। जो अभ्यर्थी चैनल से नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटे के निशान को दबा दें ताकि आने वाले जितने भी जो वीडियो हैं उनके नोटिफिकेशन की सूचना उनको तुरंत प्राप्त हो सके।
अगले इकतीस नंबर के सवाल में राजस्थान की जलवायु का वर्गीकरण C A W, D A W और डी बी डब्ल्यू तथा ई ए डी के आधार पर किसने किया है? ये जलवायु का वर्गीकरण है उन्होंने किसने किया है? तो ये थारनवेट ने किया है। C A W, D A W, D B W और ई ए डी के आधार पर ये वर्गीकरण है, ये थारनवेट हैं जो जलवायु करता है उनके द्वारा ये वर्गीकरण किया गया है। बत्तीस में गोडावण पक्षियों पर पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन एक नवंबर उन्नीस सौ अस्सी को किस जिले में आयोजित किया गया था? गोडावण पक्षियों पर पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन एक नवंबर उन्नीस सौ अस्सी को किस जिले में आयोजित किया गया था? तो वो जिला था जयपुर, एक नवंबर उन्नीस सौ अस्सी को। तैंतीस में है पवन ऊर्जा परियोजना, दूसरी तरफ उनके जिले दे रखे हैं, कौन सी पवन ऊर्जा परियोजना किस जिले में है? तो प्रथम पवन ऊर्जा परियोजना है वो अमर सागर जैसलमेर में स्थापित की गई थी, दूसरी देवगढ़ चित्तौड़गढ़ में और तीसरी है बीथड़ी जोधपुर में। ये तीन ऐसे स्थान हैं जहां पर पवन ऊर्जा संयंत्र लगाए गए थे, अमर सागर जैसलमेर, देवगढ़ चित्तौड़गढ़ और बीथड़ी जोधपुर में। तत्वाद्यों में सर्वश्रेष्ठ वाद्य यंत्र कौन सा है? जो तार से बने वाद्य यंत्र होते हैं उनमें सर्वश्रेष्ठ वाद्य यंत्र है वो कौन सा होता है? तो वो है सारंगी। छत्तीस में कालीबाई साक्षरता पुरस्कार सर्वप्रथम दो हज़ार पाँच में किसे दिया गया था? कालीबाई साक्षरता पुरस्कार है वो सबसे पहले दो हज़ार पाँच में किसको दिया गया था? तो वो कमलाबाई नाम की कोई महिला थी और उनको करौली की थी वो, और उनको ये सबसे पहले ये पुरस्कार है वो दिया गया था। सैंतीस में टोंक नवाब मीर खां, टोंक के जो नवाब थे मीर खां, वो चार बैंत के जो कलाकार हैं वो बुंदेलखंड से लेकर आए थे। और ये चार बैंत शैली है, ये क्या थी कि ये थी युद्ध के दौरान सिपाहियों का उत्साह बढ़ाने के लिए इसको गाया जाता था। कई बार ये भी पूछा जाता है चार बैंत शैली क्या है या ये क्यों प्रसिद्ध है, तो युद्ध के दौरान सिपाहियों का उत्साह बढ़ाने के लिए इसको गाया जाता है। और टोंक का नवाब जो मीर खां था वो चार बैत के कलाकार हैं वो बुंदेलखंड से लेकर आए थे। अड़तीस में जर्मनी के आर्थिक सहयोग से निर्मित ठिकरिया सिंचाई परियोजना किस जिले में है? जर्मनी के आर्थिक सहयोग से ठिकरिया सिंचाई परियोजना है वो किस जिले में है? तो वो है उनियारा टोंक, टोंक में। ठिकरिया सिंचाई परियोजना उनियारा टोंक में है और ये जर्मनी के द्वारा इसमें सहयोग प्रदान किया गया है। उनचालीस में सन उन्नीस सौ इक्यावन में राजस्थान की कुल साक्षरता आठ पॉइंट पचास थी। सन उन्नीस सौ इक्यावन में राजस्थान की टोटल साक्षरता है वो आठ पॉइंट पाँच जीरो ही थी, जिसमें पुरुष साक्षरता है वो तेरह पॉइंट आठ परसेंटेज थी, जबकि महिला साक्षरता है वो दो पॉइंट छः छः प्रतिशत थी। इस तरह से ये उन्नीस सौ इक्यावन में राजस्थान की जो साक्षरता थी वो थी टोटल आठ पॉइंट पचास थी, पुरुष साक्षरता तेरह पॉइंट आठ और महिला साक्षरता दो पॉइंट छः छः परसेंटेज। चालीस में राजस्थान में संसदीय सचिव पद की व्यवस्था सन उन्नीस सौ सड़सठ में किस मुख्यमंत्री के काल में की गई थी? राजस्थान में संसदीय सचिव पद की व्यवस्था सन उन्नीस सौ सड़सठ में किस मुख्यमंत्री के काल में की गई थी? तो वो मुख्यमंत्री थे मोहनलाल सुखाड़िया।
उनके काल में संसदीय सचिव पद की व्यवस्था सबसे पहले की गई थी सन उन्नीस सौ सड़सठ में। इकतालीस में Rajasthan cooperative dairy federation RCDF जिसको इंग्लिश में कहते हैं, की स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना है वो उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में की गई थी, राजस्थान कोऑपरेटिव डेयरी फेडरेशन की स्थापना। फिर है राजस्थान का पहला जैविक गांव किसे बनाया जाएगा? ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है कि राजस्थान का पहला जैविक गांव किसे बनाया जाएगा? तो ये दादिया ग्राम है जयपुर का, इसको पहला जैविक गांव है वो बनाया जाएगा। तियालीस में है golden Ganga golden jubilee museum जो बीकानेर संग्रहालय के नाम से भी प्रसिद्ध है। इस म्यूजियम का उद्घाटन 5 नवंबर उन्नीस सौ सैंतीस को किसने किया था? गंगा गोल्डन जुबली म्यूजियम जो बीकानेर में है, बीकानेर संग्रहालय के नाम से भी ये जाना जाता है। और इस म्यूजियम का उद्घाटन 5 नवंबर उन्नीस सौ सैंतीस को लॉर्ड लिनलिथगो है उनके द्वारा इस संग्रहालय का उद्घाटन किया गया था। चौवालीस में है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? अजमेर की जो ख्वाजा साहब की दरगाह है इसका निर्माण है वो किसके द्वारा किया गया था? तो वो गयासुद्दीन तुगलक खिलजी जो थे उनके द्वारा इस दरगाह का निर्माण करवाया गया था। पैंतालीस में है एक तरफ स्थान दे रखे हैं, दूसरी तरफ उस खनिज दे रखे हैं, कौन से खनिज हैं वो किस स्थान पर पाए जाते हैं? तो थूर हुंडेर स्थान है जो उदयपुर में है, यहाँ पर लोहा अयस्क पाया जाता है। कायड़ खान अजमेर वाली है, इसमें सीसा जस्ता है। और भदवासी जो नागौर की खाने हैं वहाँ से जिप्सम प्राप्त होता है। और दाता बुहास और बनेड़ी हैं, ये भीलवाड़ा की खाने हैं, यहाँ से अभ्रक प्राप्त होता है। थूर उंडेर उदयपुर वाली है, यहाँ से लोअसक, कायड़ खान अजमेर से सीसा जस्ता, भदवासी नागौर से जिप्सम, दाता बुहास और बनेड़ी ये हैं, यहाँ से अभ्रक की प्राप्ति होती है। छियालीस में राजस्थान की किस पंचवर्षीय योजना का लक्ष्य राज्य की प्रति व्यक्ति आय और राष्ट्रीय प्रति व्यक्ति आय के अंतर को कम करना था? राजस्थान की किस पंचवर्षीय योजना का लक्ष्य राज्य की प्रति व्यक्ति आय और राष्ट्रीय प्रति व्यक्ति आय के अंतर को कम करना था? ये किस पंचवर्षीय योजना का था? तो दसवीं पंचवर्षीय योजना बनी थी जो दो हज़ार दो और से लेकर दो हज़ार सात में। इस पंचवर्षीय योजना में ये लक्ष्य रखा गया था कि राज्य की प्रति व्यक्ति आय और राष्ट्रीय प्रति व्यक्ति की आय को अंतर है वो कम हो। सैंतालीस में किस चित्र शैली के चित्रों में चेहरे पर चोट के निशान, चेचक के दाग और या बुढ़ापे की विशेषताओं का अंकन किया गया है? राजस्थान की एक ऐसी चित्र शैली का नाम बताना है जिसमें चेहरे पर चोट के निशान, चेचक के दाग और बुढ़ापे की विशेषताओं का अंकन किया गया है, तो वो है जयपुर शैली। जयपुर की चित्र शैली है उसमें ऐसा वर्णित है। अड़तालीस में प्रसिद्ध पीर सदरुद्दीन की दरगाह, पीर सदरुद्दीन की दरगाह है, सुपारी महल है, जोरा भोरा है, रनिहाड़ तालाब राजस्थान के किस दुर्ग में बने हुए हैं? तो ये सभी जो पर्यटक स्थल स्थान हैं ये बने हुए हैं रणथंभौर दुर्ग में। पीर सदरुद्दीन की दरगाह, सुपारी महल, जोरा बोरा, रनिहाड़ तालाब और ये सब के सब रणथंभौर किले में बने हुए हैं। उनचास नंबर सवाल में वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में बैराट सभ्यता की किस फाड़ी से अशोक कालीन गोल बौद्ध मंदिर एवं बौद्ध स्तूप एवं बौद्ध मठ के अवशेष मिले हैं। सन उन्नीस सौ निन्यानवे में बैराट सभ्यता की किस फाड़ी से अशोककालीन गोल बौद्ध मंदिर एवं बौद्ध स्तूप और बौद्ध मठ के अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो वो बीजक फाड़ी है, वहां से सन उन्नीस सौ निन्यानवे में इस प्रकार के अवशेष हैं वो मिले हैं। अंतिम पचास नंबर के सवाल में एक तरफ संस्थान दे रखे हैं, दूसरी तरफ उनकी स्थापना वर्ष है। तो सांबर साल्ट लिमिटेड है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में हुई थी। इंस्ट्रूमेंटेशन लिमिटेड है, ये कोटा में है, ये इसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में हुई थी। राजस्थान पर्यटन विकास निगम इसकी उन्नीस सौ उन्यासी में और राज्य महिला आयोग की स्थापना है वो पंद्रह मई उन्नीस सौ निन्यानवे में हुई थी। दोबारा देख लें, सांबर साल्ट्स लिमिटेड है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में, इंस्ट्रूमेंटेशन लिमिटेड कोटा है वो सन उन्नीस सौ पैंसठ में, राजस्थान पर्यटन विकास निगम लिमिटेड है इसकी स्थापना विकास निगम है इसकी स्थापना उन्नीस सौ उन्यासी में और राज्य महिला आयोग है इसका गठन है पंद्रह मई उन्नीस सौ निन्यानवे को हुआ था। तो ये आपके टोटल पचास जो महत्वपूर्ण तथ्य थे वो शामिल हैं। हालांकि साथियों इसमें पचास से भी कहीं ज़्यादा प्रश्न हैं वो समाहित मेरे द्वारा किए गए थे। तो आप को ये जो जितने भी जो क्वेश्चन है उनका इस तरह आपको कैसा लगा है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप बता सकते हैं। इसके अलावा जितने भी जो आगे आने वाले जो वीडियो हैं उनमें भी मेरा पूरा प्रयास रहेगा कि अलग-अलग प्रकार के प्रश्न हैं जो अलग-अलग, जैसे राजस्थान के भूगोल है, कला संस्कृति है, इतिहास है, पर्यटन है या राजस्थान की योजनाओं से संबंधित है, सभी क्वेश्चन हैं वो अलग-अलग प्रकार से समाहित किए जाएंगे ताकि आपका पूरा सिलेबस है वो कवर हो सके राजस्थान अध्ययन से संबंधित। और ऐसे ही बेहतरीन पीढ़ियों के जो कलेक्शन है वो समय-समय पर आपको उपलब्ध होते रहेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, घंटे के निशान को दबा दें ताकि आने वाले जितने भी जो वीडियो हैं उनके नोटिफिकेशन की सूचना आपको तुरंत प्राप्त हो सके। तो मिलते हैं ऐसे ही एक बेहतरीन नए वीडियो को लेकर, बहुत जल्द हाजिर होंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।